Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, girls sweater, baby sweater, gents sweater. इसके अलावा आप इस पैटर्न को कैप, ब्लैंकेट आदि में भी अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे। तीन फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए इस फंदे को ऐसे आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। इस फंदे को हम मीडियम लूज बनाएंगे। अब देखिए ये जो फंदा है नेक्स्ट फंदा, इसको हमने ऐसे सीधी साइड से नहीं डालनी, इसमें सिलाई ऐसे बैक साइड की तरफ से हम सिलाई डालेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे। तो देखिए इस तरीके से धागे को ले जाएंगे सिलाई के ऊपर से और इस फंदे को बुन लेंगे। ये देखिए ये चार फंदों में हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया। यही प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे। अब देखिए जो चौथे नंबर का फंदा आएगा इसमें हमारा पैटर्न आएगा। इस फंदे को आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे। इस फंदे को मीडियम लूज बनाएंगे, ये देखिए। फिर देखिए इस फंदे को बुन लेंगे तो सीधी साइड से नहीं डालेंगे सिलाई, ऐसे बैक साइड की तरफ से हमने सिलाई डालनी है। और देखिए धागे को ऐसे सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे और इस फंदे को बुन लेंगे। नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा। तीन फंदे सीधे, चौथे नंबर के फंदे में पैटर्न आएगा, फंदे को आगे करेंगे, स्पेस में देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे, ये देखिए एक फंदा बनाया। फिर इस फंदे को देखिए ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे इस तरीके से। फिर नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, तीन फंदे सीधे और एक फंदे में पैटर्न आ जाएगा तो एक फंदे को आगे करेंगे और स्पेस में ऐसे सिलाई डालेंगे, ये देखिए ये मीडियम लूज फंदा बनाएंगे। फिर इस फंदे को बुन लेंगे तो ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और धागे को ऐसे सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे और इस फंदे को बुन लेंगे इस तरीके से। लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो एक फंदे से हमने दो फंदे बनाए हैं, इनमें से देखिए एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा हमने उल्टा बुन लेना है। अब देखिए जो ये दूसरा फंदा है इसको हम नेक्स्ट फंदे के साथ बुन लेंगे। तो देखिए दो का एक कर लेंगे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे। ये देखिए ये दो का एक कर लेना है इस तरीके से। अब देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदे उल्टे बुनने, एक, दो और तीन। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है वो नेक्स्ट फंदे के साथ ऐड करके बुनेंगे। ये जो नेक्स्ट फंदा है इसके साथ ऐड करके बुनेंगे, यानी कि दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक किया, फिर दो फंदे, ये देखिए एक, ये दो। अब देखिए फ्रंट साइड से देखिए जिस फंदे में पैटर्न बना है इनमें से एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए ये तीन फंदे उल्टे आ गए, दो पहले बुने थे और एक ही, तो तीन फंदे उल्टे आ गए। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको हमने इस फंदे के साथ बुन लेना है। ये देखिए पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है। देखिए नेक्स्ट हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, ये देखिए, और नेक्स्ट फंदे को नेक्स्ट फंदे के साथ ऐड करके बुन लेंगे, यानी कि दोनों को एक साथ बुनेंगे। लास्ट के फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। हमारा ये पैटर्न लेफ्ट से राइट की तरफ शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतारेंगे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे। स्टार्टिंग में हमने तीन फंदे सीधे बुने थे। अब देखिए थर्ड रो में दो फंदे सीधे आएंगे, एक, दो। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसमें हमारा पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। इस फंदे को आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में देखिए सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे। फिर देखिए इस फंदे में ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और देखिए इस फंदे को बुन लेंगे। इस तरीके से हमारा ये पैटर्न लेफ्ट से राइट की तरफ शिफ्ट होता जाएगा। और देखिए अब नेक्स्ट देखिए, एक, दो तीन, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे आ जाएंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इस पे हमारा पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। तो आगे करेंगे इस फंदे को और देखिए जो स्पेस में है ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए एक फंदा बनाया, फिर ऐसे देखिए रॉन्ग साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, यानी कि बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे। ये देखिए फिर नेक्स्ट देखिए तीन फंदे सीधे, फिर नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आ जाएगा। फिर नेक्स्ट तीन फंदे सीधे और देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आ जाएगा इस तरीके से। अब लास्ट में दो फंदे सीधे। ये ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट दो फंदे उल्टे आएंगे, एक दो, दो फंदे उल्टे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है ये नेक्स्ट फंदे के साथ ऐड करके बुनेंगे, यानी कि दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। ये दो का एक कर दिया। फिर देखिए नेक्स्ट तीन फंदे उल्टे आएंगे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इस फंदे के साथ ऐड करके बुनेंगे, यानी कि दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे, ये तीन फंदे उल्टे आ गए। फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे। फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। लास्ट में देखिए एक फंदा उल्टा आ जाएगा और लास्ट वाला फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए यहाँ पे एक रो, ये पहला फंदा उतारेंगे, अब एक फंदा सीधा आएगा, ये देखिए एक फंदा सीधा। अब देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। इस फंदे को आगे करेंगे और स्पेस में देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे, ये देखिए एक फंदा बनाया, फिर इस फंदे को बुन लेंगे तो ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे। तो देखिए ये हमारा पैटर्न लेफ्ट से राइट की तरफ शिफ्ट होता जा रहा है। फिर तीन फंदे सीधे आ जाएंगे, फिर ये नेक्स्ट देखिए पैटर्न आ जाएगा।
फिर तीन फंदे सीधे, फिर नेक्स्ट पैटर्न आ जाएगा, फिर तीन फंदे सीधे, फिर हमारा नेक्स्ट पैटर्न आ जाएगा। अब लास्ट में देखिए दो फंदे सीधे आ जाएंगे और लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब हमें बार बार यही प्रोसेस रिपीट करते जाना है। जैसे ही हमारे लास्ट में चार फंदे हो जाएंगे तो हम लास्ट में तीन फंदे सीधे और जो चौथे नंबर का फंदा होगा उस पर हम इस पैटर्न को बनाना स्टार्ट कर देंगे। सेम प्रोसेस को यहाँ पे चौथे नंबर के फंदे पे बनाना स्टार्ट कर देंगे। बस यही प्रोसेस हमें बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए ये जो हमारा पैटर्न है ये लेफ्ट से राइट की तरफ शिफ्ट होता जा रहा है इस तरीके से। ये देखिए आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.